वाट्स न्यू की शुरुआत करते हैं कोरोना में हमारे से जूड़ी एक खबर से देश बर में कोरोना की दूसरी लहर जारी है कोरोना के इस नई वेरियंट ने आर्टी पीसिया टेस्ट को भी फेल कर दिया है इसी वज़े से मरीजों को अब CT scan कराने के सलह दी जा रही है लेकिन जैसे आपको पता ही है कि CT scan जहां काफी महगा है तो वहीं ग्रामीरी इलाकों में इसकी पहुंच ना के बरावर है जिसकी वज़े से कोरोना की इलाज में देरी हो रही है लेकिन अब टेस्टिंग को लेकर एक खुश कबरी सामने आई है जी हाँ, दरसल Defense Research and Development Organization यानी DRDO और Center for Artificial Intelligence and Robotics ने COVID-19 के मरीजों के बारे में जानने के लिए एक Artificial Intelligence को डेफलप किया है जिसे ये पता लगा जा सकता है कि व्यक्ति COVID-19 से पीड़ित है या नहीं इस AI का यूज एक्स रे स्क्रीनिंग के लिए किया जाएगा आपको बताते चलें कि इसका accuracy rate 96.73 पीजदी बताए गया है तो अब जहां COVID-19 के मरीजों को पता जल्दी लगाए जा सकेगा साथ ही मरीजों के लिए ये सस्ता और फिफायती टेस्ट रहेगा वाट्स न्यू की दूसरी ख़बा जुड़ी है मनोरंजन से नेट्फिक्स अपने यूजर्स के लिए हमेशा नएने कंटेंट लाता रहता है ऐसे में जब लॉक्टाउन की वज़े से सभी शो और फिल्मों की शूटिंग रुकी हुई है तो नेट्फिक्स के पास अब ज़्यादा दिखाने के लिए कुछ रहा नहीं ऐसे में यूजर्स को बनाए रखने के लिए कंपनी एन प्लस सब्सक्रिप्शन लाने जा रही है जिसमें यूजर्स अब आसानी से मूवी और शो के बेहाइंड असीन्स देख पाएंगे इस सर्वेस की सबसे खास बात यह है कि इसके लिए आपको कोई पेमेंट करने के ज़रूरत नहीं है यानि कि ये बिल्कुल मुफ्त है अगर वहीं कंटेंट की बात करें तो आपको टेक्स्ट, इमेज, वीडियो फीड तो मिलेगी ही मिलेगी साथी आप न्यूज, इंटर्व्यू, ओडियन्स कर्वेशेशन और पॉड्कास्ट के लिए भी साइन अप कर सकते हैं अब बात तीसी खबर की यूजर्स के एक्स्पेयंस को बेतर बनाने के लिए इंस्टेंट मैसेजिंग एप वाटसेप आए दिन नए फीचर्स पेश करता रहता है ऐसे ही नया फीचर जल्दी आपको मिलने वाला है दरसल अब आप वाटसेप में ही इंस्टाग्राम रिल्स देख सकेंगे इसके लिए वाटसेप ने टेस्टिंग भी शुरू कर दी है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार आने वाले समय में आपको एप में अलग से एक टैब नज़र आएगा जिसपक क्लिक करते ही इंस्टाग्राम रिल्स की वीडियो प्ले होना शुरू हो जाएंगी रिपोर्ट में ये भी खुलासा किया गया है कि इस नए फीचर को यूजर्स के लिए जल्दी लोल आउट किया जाएगा न्यूस तक ब्यूरो